आपने पिछले कुछ दिनों के करंट अफेर्स नहीं देखे तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट की हम शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट कोशन है भारत के मुखे नयाईधीश किसे अपॉइंट किया गया है या किनों ने शपत ली है भारत के मुखे नयाईधीश के तौर पर आपके आप्शन्स हैं तो दोस्तों इसका सही आंसर है बी जस्टिस रंजन गोगोए याद रखिए या 46th चीफ जस्टिस होगे अपने इंडिया के कुछ की पॉइंट्स हैं आप नोट डाउं कीजिए जो चीफ जस्टिस है ये अपॉइंट किया जाता है प्रेजिडेन्ट की तरफ से प्रेजिनेट अपॉइंट करता है चीफ जस्टिस आफ इंडिया को जो पहले चीफ जस्टिस थे इंडिया के उनका नाम था हरीलाल कनिया जी ये 1950 में अपॉइंट किये गए थे और जो सेलरी होती है चीफ जस्टिस की वो होती है 2.8 लाक रुपिस पर मंथ 2.8 लाक रुपिया सेलरी होती है चीफ जस्टिस की ये अभी रिवाइज की गई थी 5-6 महीने पहले तो ये आपको एक्जाम्स में पूछी जा सकती है चलिए हम अपने next question की तरफ चलते है हमारा अगला question है which state government launches its on food security scheme on birth anniversary of महात्मा गांदी महात्मा गांदी जी के जनम दिवस पर कौन सी राज्य सरकार ने अपनी food security scheme launch की है क्या वो आंदरा परदेश है जारखंड, वेस्ट मेंगौल या उडिसा तो दोस्तों इसका सही answer है D. उडिसा उडिसा के बारे में कुछ key points है ये आप लोगों को पता होने चाहिए जो chief minister है उडिसा के उनका नाम है नवीन पतनायक जी जो governor है उडिसा के ये बहुत important है शिरिक गनेशी लाल जी ये मई में ही appoint हुए है तो ये आपको latest एक तरह की information है exams में पूछी जा सकती है जो capital है उडिसा की वो है भुवनेश्वर और इस scheme के बारे में ये जो scheme है ना इसमें जितने भी beneficiaries होंगे उन्हें 5 kg चावल मिलेंगे at the rate of rupees 1 पर kg जितने भी beneficiary होंगे इस scheme के तहट उन्हें हर महीने 5 kg चावल मिलेंगे at the rate of rupees 1 पर kg चलिए हम अब ले next question पर चलते हैं हमारा अगला question है which social media reports major security breach leaving 50 million users exposed by attackers कौन से social media platform ने अभी अभी report किया है कि उनकी जो security है उसमें सेंध लगी है जिससे 50 million users का जो data है वो exposed हो गया है attackers के सामने तो क्या वो social media platform Facebook है, Twitter है Snapchat है या Instagram है तो दोस्तों इसका answer है A. Facebook Facebook के बारे में कुछ key points है जो Facebook found की गई थी वो 2004 में found की गई थी इसके जो headquarters है वो California USA में है और इसके जो chief executive officer है उनका नाम है Mark Zuckerberg ये कुछ key points है चलिए हम अपने next question पर चलते हैं हमारा next question है प्रोजेक्ट उन्नती is related to जो प्रोजेक्ट उन्नती है उसका जो relation है और लिमिन लिखित में से किसके साथ है क्या वो eradication of poverty in ruler areas है poverty की समस्या को जो ग्रामीन शेत्र है बहां से खतम करने के लिए है या development of railways in hilly areas या जो hilly areas में railways है उनकी development के साथ इसका relation है development of ports के साथ इसका relation है या upliftment of tribals के साथ इसका relation है तो दोस्तों इसका answer है C development of ports development of ports के साथ इसका relation है और ये जो scheme थी ये launch की गई है ministry of shipping, road, transport and highways के द्वारा और जो हमारे current minister है shipping department के या ministry of shipping के उनका नाम है नितिन गट करीजी नितिन गट करीजी चलिए हम अपने next question हमारा next question है multinational maritime exercise इपसा मार 6th held between which countries जो multinational maritime exercise है इपसा मार 6th वो कौन से देशों के बीच में हुई है तो आपके options है A, क्या वो India, Belgium और Argentina के बीच हुई है क्या वो India, Brazil और South Africa के बीच हुई है क्या वो India, Russia और Australia के बीच हुई है या वो India, USA और Japan के बीच हुई है तो दोस्तों इसका सही answer है B India, Brazil and South Africa देखिए इसमें I stand for India B stands for Brazil S stands for South Africa और MAR means maritime MAR का मतलब है maritime India, Brazil, South Africa, Maritime exercise देखिए एक key point है यह आप याद रखिए जो South Africa है South Africa की 3 capitals है उनकी जो legislative capital है वो Cape Town है legislative capital का मतलब होता है जहांपर parliament की seat होती है जैसे India के में Parliament की seat है वो New Delhi में है तो इंडिया की legislative capital भी है New Delhi इसी तरह से जो South Africa की legislative capital है वो है Cape Town अब administrative capital जो South Africa की है वो है Pretoria administrative capital से मतलब होता है जहांपर president या head of the state जहां पर निवास करता है, उस जगा को administrative capital कहा जाता है, तो हमारे यहां वो administrative capital भी New Delhi है, लेकिन South Africa में यह Pretoria है, और judicial capital हमारे यहां New Delhi ही है, क्योंकि जहां पर Supreme Court की seat होती है, वो उसे judicial capital कहा जाता है, तो हमारे यहां New Delhi ही legislative capital है, अपना administrative capital है और judicial capital है, लेकिन South Africa में यह तीनों capital केप टाउन उनकी लेजिसलेटिव कैपिटल है प्रिटोरिया एड्मिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है और ब्लॉमफांटेन उनकी जुडिशियल कैपिटल है यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप प्लीज इसे नोडाउन कीजिए चलिए दोस्तों तो यह थे हमारे आज के को देखिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए हम ऐसी वीडियो आपके लिए रोज लेकर आते रहेंगे तब तक अपना ख्याल रखिए थांक यू